Hello everyone, welcome to foundation classes. My name is Amit. चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है hindi pedagogy से रिलेटेड, और ये hindi pedagogy की हमारी लास्ट क्लास है, क्लास नंबर टेन, यानी कि जो आपका फिफ्टीन नंबर का hindi pedagogy का जो पोर्शन आता है वो हमारा कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद हम नेक्स्ट सब्जेक्ट को स्टार्ट करेंगे। तो चलिए, जैसा कि मैं आपको हमेशा बताता हूँ, इससे बाहर आपको कुछ भी नहीं मिलने वाला है। इन वीडियोस को आप बार बार देखना, ठीक है। और पीवाईक्यू क्वेश्चन हम इनके करवा ही रहे हैं, ठीक है ना। तो आपकी दोनों चीज़ें कंप्लीट हो जाएंगी, आपकी थ्योरी भी और आपके पीवाईक्यू क्वेश्चंस भी, ठीक है। चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपको वीडियो टाइम पर मिले तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और पीडीएफ चाहिए तो उसके लिए आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिए। देखिए, भाषा की विभिन्न विधाओं का शिक्षण। विधाओं का मतलब क्या होता है, यानी कि देखिए वो सारी की सारी चीज़ें जिसमें भाषा का यूज होता है, जो भाषा के विकास में सहायक होती हैं, जिनमें भाषा के बारे में बातें होती हैं, ठीक है ना, यानी कि भाषा का योगदान होता है जहाँ पर, ठीक है, वो सारी आती हैं विधाओं के अंदर। अब विधाएं कई प्रकार की होती हैं, ठीक है ना। जैसे देखिए आपकी कहानी हो गई, नाटक हो गया, आपकी एकांकी होगी। एकांकी का मतलब होता है एक तरह से नाटक का ही छोटा रूप है। नाटक में क्या होता है, काफ़ी किरदार होते हैं, लेकिन जो एकांकी होता है ना, सिर्फ और सिर्फ एक ही किरदार होता है इसके अंदर, ठीक है। आपका निबंध हो गया, आपकी कविता हो गई, यात्रा वृत्तांत हो गया, जिसे आप ट्रैवल व्लॉग भी बोलते हैं, ठीक है ना। आजकल यूट्यूब पे जो चलता है ट्रैवल व्लॉग, यानी कि यात्रा वृत्तांत, ठीक है। जीवनी हो गई आपकी आत्मकथा, यानी जीवनी और आत्मकथा के अंदर भी डिफरेंस होता है। जो आत्मकथा होती है ना, वो तो व्यक्ति के द्वारा स्वयं लिखी जाती है, लेकिन जो जीवनी होती है उसको कोई दूसरा व्यक्ति लिखता है, ठीक है ना। डायरी होगी आपकी, पत्र लेखन हो गया, सूचना यानी कि नोटिस, और प्रतिवेदन यानी कि रिपोर्ट। हम इन सब चीज़ों के बारे में देखेंगे, ठीक है ना। और ये बहुत ईजी चैप्टर है, छोटी छोटी चीज़ें हैं। देखिए आप आगे चलते हैं। सबसे पहले देखेंगे हम कहानी के बारे में कि कहानी क्या होती है। देखिए, कहानी एक ऐसी रचना होती है जिसमें लेखक एक ही घटना तथा उसके पीछे निहित मनोभावों को क्या करता है, स्पष्ट करता है। वो क्या कहलाती है, आपकी कहानी कहलाती है। आप समझ गए होंगे, एकदम इजी लैंग्वेज है, ठीक है। कहानी हम बचपन से सुनते आए हैं तो आप कहानी का मतलब अच्छे से जानते हैं, ठीक है ना। देखिए, मनोरंजन का सबसे अच्छा साधन क्या होती है, आपकी कहानी होती है, ठीक है। मनोरंजन का सबसे अच्छा साधन क्या होती है, आपकी कहानियाँ होती हैं, ठीक है। अब कहानी की विशेषताएं देखिए, अब कहानी कैसी होनी चाहिए। देखिए, कहानी दुखांत न होकर, यानी कि दुख वाली न होकर कैसी होनी चाहिए, सुख देने वाली होनी चाहिए। याद रखना आप, कहानी बच्चे की आयु के स्तर के अनुसार होनी चाहिए, यानी कि बच्चे की जो आयु है ना, उसी के अनुसार कहानी होनी चाहिए। भाई ज़्यादा छोटे बच्चे हैं तो शेर की कहानियाँ अच्छी लगेंगी, थोड़े बड़े हो गए तो उनको हो सकता है भूत प्रेत की कहानियाँ अच्छी लगें, ठीक है। तो कहानी कहने का मतलब क्या है, बच्चे की आयु के अनुसार होनी चाहिए, ठीक है ना, उसका जो स्टैंडर्ड लेवल है उसी के अकॉर्डिंग। आगे देखिए, कहानी का जो शीर्षक है वो कैसा होना चाहिए, रोचक व आकर्षक होना चाहिए, ठीक है ना। आगे देखिए।
कहानी में क्या हो, कहानी में सरलता होनी चाहिए, स्पष्टता होनी चाहिए, गतिशीलता होनी चाहिए। एकदम इजी इजी चीज़ें हैं, आप आसानी से लैंग्वेज से ही समझ जाएंगे, अलग से कुछ एक्सप्लेन करने की जरूरत है ही नहीं, ठीक है। कहानी का जो चरित्र है ना, चित्रण, वो कैसा होना चाहिए, स्वाभाविक होना चाहिए, यानी कि ऐसा नहीं लगना चाहिए कि भाई एकदम ही कंप्लीटली बनावटी है, चीज़ें आपस में कनेक्ट ही नहीं हो पा रही हो, ठीक है। कैसा होना चाहिए, स्वाभाविक होना चाहिए, आपको लगना चाहिए हाँ ऐसा सच्ची में हुआ होगा, बच्चों को ऐसा लगना चाहिए कहाँ रियल स्टोरी चल रही है, पहले के टाइम में ऐसा कभी ना कभी हुआ होगा, तो इस टाइप से, यानी कि स्वाभाविक होना चाहिए, कभी भी कुछ भी बनावटी नहीं लगना चाहिए, ठीक है। आगे देखिए, कहानी में पात्रों की जो संख्या है ना वो कितनी होनी चाहिए, कम होनी चाहिए। क्यों? यानी कि जो किरदार है ना इतने ज़्यादा नहीं होने चाहिए ताकि बच्चों को समझ ही ना पाए, क्योंकि नॉर्मल सी बात है किरदार अगर कम होंगे तो बच्चे ज़्यादा आसानी से समझेंगे, उनको याद रखने में भी आसानी होगी, ठीक है ना। तो कहानी के अंदर जो पात्र हैं वो ज़्यादा नहीं होने चाहिए। आगे देखिए, कहानी के उद्देश्य। अब कहानी के उद्देश्य क्या होते हैं, बच्चों को कहानी सुनाने के उद्देश्य क्या होते हैं। देखिए, कहानी से बच्चों के जो सभी कौशल है ना उनका विकास होता है। बच्चे नॉर्मल सी बात है सुन रहे हैं तो सुनने की शक्ति विकास होगा, बच्चे सुनेंगे तो नॉर्मल सी बात है वो आगे किसी और को सुनाएंगे तो क्या होगा, बोलने का विकास होगा। हो सकता है उनका इंटरेस्ट और ज़्यादा क्रिएट हो जाए तो वो कहानी की बुक पढ़ने लगे, तो पढ़ने का इंटरेस्ट हो गया या पढ़ने का विकास हो गया, ठीक है ना। और हो सकता है वो आगे इन चीज़ों को लिखने भी लग जाएं, तो क्या हुआ, लेखन कौशल का भी विकास हो गया। तो कहानी से बच्चों के सभी कौशलों का विकास होता है, ठीक है। और बच्चों के शब्द भंडार में भी वृद्धि होती है, भाई नॉर्मल सी बात है, नई नई चीज़ें पढ़ने को मिलेंगी तो शब्द भंडार भी बढ़ेगा। आगे देखिए, कहानी से बच्चों में कल्पनाशीलता का विकास होता है। अब ये कल्पनाशीलता क्या होती है, देखिए आप इस चीज़ को समझिए। कल्पनाशील कल्पनाशीलता का मतलब है कल्पना करना, ठीक है। कल्पनाशीलता का मतलब क्या है, कल्पना करना। यानी नॉर्मल सी बात है, जब आप बच्चे को कहानियां सुना रहे हो ना तो बच्चा कल्पना करने लगता है, इमेजिन करने लगता है, हाँ मैं वहीं पे हूँ, वो इस तरह से सोचने लगता है, अब भाई घोड़ा आ रहा है, घोड़े पे राजा बैठा हुआ है, ठीक है ना। इस टाइप की चीज़ें वो अपने माइंड में क्या कर रहा है, इमेजिन कर रहा है। तो इससे क्या होता है, बच्चे में कल्पनाशीलता का क्या होता है, विकास होता है। आगे देखिए, बच्चों को स्वस्थ आनंद और मनोरंजन प्रदान करने, करने वाली कहानियां होनी चाहिए, यानी बच्चे को आनंद आए और स्वस्थ आनंद आए, यानी कि कुछ में उसमें वल्गर चीज़ें नहीं होनी चाहिए, कुछ डरावनी चीज़ें नहीं होनी चाहिए कि बच्चा डर जाए, ठीक है ना। तो स्वस्थ आनंद और मनोरंजन प्रदान करने वाली होनी चाहिए कहानियां, ठीक है। आगे देखिए, बच्चे क्या बनते हैं, जिज्ञासु बनते हैं। क्या बनते हैं बच्चे, जिज्ञासु बनते हैं कहानियां सुनकर, ठीक है। जिज्ञासु का मतलब क्या होता है, वो क्यूरियस होते हैं, वो जानना चाहते हैं कि इससे आगे क्या होगा। आपने देखा भी होगा जब आप बच्चों को कहानियां सुनाते हैं ना तो बीच बीच में पूछते हैं उसके बाद क्या हुआ, या उस जो कैरेक्टर था उसका नाम लेके पूछेंगे कि उस कैरेक्टर का क्या हुआ। तो यानी बच्चे क्या हैं, जिज्ञासु हैं, वो कहानियां सुनना चाहते हैं, ठीक है। आगे देखिए, कहानी से बच्चे मानव जीवन की ऐतिहासिक घटनाएं, यानी कि पुरानी जो घटनाएं हैं ना हमारी, उनके बारे में ज्ञान होता है बच्चों को, तथा सामाजिक दशाओं के बारे में भी जानते हैं, यानी कि उस समय में हमारी जो दशाएं थी, जो सिचुएशंस थी, वो सब कैसी थी। तो कहानी से क्या पता चल रहा है, ऐतिहासिक घटनाओं का भी पता चल रहा है और जो सामाजिक दशाएं हैं उस समय की, उनके बारे में भी पता चलता है। ठीक है, आगे देखिए, जो कहानियां भी कितने प्रकार की होती हैं, दो तरह की होती हैं कहानियां भी। एक तो होती है नीति कथा। अब ये नीति कथा क्या होती है, यानी कि जो आपको क्या दे, उपदेश दे, ठीक है ना। जैसे आपने चोर पुलिस की कहानी सुनाई बच्चे को, तो इससे क्या होगा, बच्चे को उपदेश मिलेगा कि मेरे को क्या नहीं करना चाहिए, चोरी नहीं करनी चाहिए। ठीक है, तो इस, इसका मतलब क्या है, नीति कथा का मतलब होता है जो आपको उपदेश दे, जो आपको एक शिक्षा दे, एक सीख दे, वो होती है नीति परक। और एक होता है लोक कथा। लोक कथा का मतलब होता है जो मनोरंजन वाली होती है ना, और सिर्फ आपको क्या मिलता है, मनोरंजन मिलता है, वो होती है आपकी लोक कथाएं। ठीक है, आगे देखिए नाटक। अब नाटक क्या होता है, देखिए नाटक का अर्थ होता है अभिनय या अनुकरण करना। और आपको वैसे भी नॉर्मल सी बात है, नाटक का मतलब पता है। अगर नाटक क्या होता है, देखिए नाटक में मंचन करवाया जाता है, यानी कि एक मंच बनाया जाता है और उसके ऊपर काफी किरदार होते हैं और वो किरदार क्या करते हैं, अपने अपने डायलॉग बोलते हैं। ठीक है ना, यानी कि वो एक तरह से नाटक कर रहे हैं कंप्लीट। देखिए जिसमें सभी को अपने अपने किरदार निभाने होते हैं। और नाटक में क्या होता है, नाटक में एक कथा होती है, यानी कि एक कहानी होती है, जिसके अनुसार क्या लिखे जाते हैं, संवाद लिखे जाते हैं। यानी कि जो किरदार है ना, उनके सबके अपने अपने संवाद यानी कि डायलॉग लिखे जाते हैं, जिनको वो किरदार बोलते हैं फिर मंच पर खड़े होकर। ठीक है, तो नाटक में क्या होती है, एक कथा होती है। आगे देखिए, नाटक शिक्षण की जो आत्मा है ना, वो अभिनय को बताया गया है। भाई अभिनय का मतलब क्या हो गया कि आप एक्टिंग कर रहे हैं, ठीक है ना, आप अपने संवाद, अपने जो डायलॉग हैं उनको बोल रहे हैं, तो आप कितने अच्छे तरीके से बोल सकते हैं, वो कहलाता है आपका अभिनय। अभिनय को नाटक शिक्षण की आत्मा कहा गया है। ठीक है, आगे देखिए, नाटक शिक्षण के उद्देश्य क्या होते हैं। तो नॉर्मल सी बात है, शब्द भंडार में वृद्धि होगी। देखिए शब्द भंडार एक ऐसी चीज़ है, हर विधा के अंदर मिलता है आपको, कि हर जगह बच्चा कुछ ना कुछ सीख रहा है, नए नए वर्ड्स को सीख रहा है, तो शब्द भंडार आपको हर जगह मिलेगा। तो शब्द भंडार में क्या हो रही है, वृद्धि हो रही है। भाषा प्रयोग की योग्यता का विकास होता है, यानी कि बच्चे को आरोह अवरोह के बारे में पता चलता है। ठीक है, बच्चे क्या सीखते हैं, अभिनय करना सीखते हैं। नॉर्मल सी बात है, उससे सामने उसके मंच पर नाटक चल रहा है और उससे वो काफ़ी चीज़ें सीख रहे हैं, वो समझ रहे हैं भाई कब हमें तेज़ बोलना है, कब धीरे बोलना है, क्योंकि सामने वो किरदार को करते हुए देख रहे हैं और बच्चा देख कर अच्छे से सीखता ही है। ठीक है ना। संवाद व अभिनय कला में क्या प्राप्त होती है, कुशलता प्राप्त होती है। मैं ऊपर बता चुका हूं आपको इस बारे में। ठीक है, आगे देखिए, उसके बाद आती है आपकी एकांकी। एकांकी का मतलब, एकांकी का मतलब मैं आपको बता चुका हूं, वन यानी कि अकेला बंदा है, अलोन, ठीक है, किरदार निभाने वाला। ठीक है, तो एकांकी क्या होती है, एकांकी एक तरह से नाटक का छोटा रूप होता है, यानी कि नाटक ही होता है, बस नाटक का छोटा रूप होता है आपकी एकांकी, ठीक है। इसमें क्या होता है, सिर्फ एक ही किरदार होता है एकांकी के अंदर, ठीक है। इसका किरदार अपने एक्सप्रेशन से, अपने गेस्चर से, यानी कि वो अपने हाव भाव से लोगों तक क्या पहुंचाता है, अपना संदेश पहुंचाने की कोशिश करता है, सिर्फ एक किरदार मंच पर खड़ा होकर, ठीक है। और इसमें सब कुछ किस पर डिपेंड होता है, उस किरदार पर ही डिपेंड होता है कि वह दर्शकों के मन को छू पाएगा या नहीं छू पाएगा, यानी कि उनको पसंद आएगा या फिर नहीं पसंद आएगा, ठीक है। तो यह होती है आपकी एकांकी। याद रखने लायक बात इतनी है, अगर नाटक का छोटा रूप होता है और इसमें किरदार क्या होता है, एक ही किरदार होता है जो अपने एक्सप्रेशन से और गेस्चर से लोगों तक अपने संदेश को पहुंचाता है। आगे देखिए, उसके बाद आती है आपकी कविता, यानी कि पोएम जो आप पढ़ते हैं, तो इसका क्या रोल होता है। देखिए, कविता में गेयता होती है। गेयता का मतलब होता है गाना, किसी चीज को आप गाकर सुना रहे हैं, यानी कि कविता को क्या किया जाता है, गाया जाता है, ठीक है। आगे देखिए, कविता में क्या होती है, लय होती है, भाई नॉर्मल सी बात है। और उससे क्या होता है, जिससे हृदय में आनंद व रस का संचार होता है। एकदम इजी और सिंपल लैंग्वेज है। आगे देखिए, कविता में भी क्या किया जाता है, आरोह और अवरोह का ध्यान रखा जाता है, यानी कि कब आपको तेज बोलना है और कब आपको धीरे बोलना है, आपको लय के अंदर गाना है या बिना लय के अंदर गाना है, ठीक है। तो ये सारी चीजें किस में होती हैं, आपकी कविता के अंदर होती हैं। आगे आ गया ना, अब कविता से लय ताल का ध्यान रखा जाता है कविता के अंदर, ठीक है। आगे देखिए, कविता से बच्चों में कल्पना शक्ति का विकास होता है। भाई नॉर्मल सी बात है, कहानी से भी कल्पना शक्ति का विकास होता है और कविता से भी होता है। कहते भी है ना, जहां ना जाए रवि वहां जाए कवि, आपने सुना भी होगी ये बात, ठीक है। जहां ना जाए कवि वहां पर जाए रवि, यानी कि रवि का मतलब यहाँ पे क्या है, सूर्य। तो यानी कि कवि इतना कल्पनाशील होता है, अगर जहां पर सूर्य के किरणें भी नहीं पहुंचती ना, वहां पर भी कवि पहुंच जाता है, ठीक है। तो कविता से क्या होता है, बच्चों की कल्पना शक्ति का विकास होता है। आगे देखिए, कविता से भी क्या होगा, शब्द भंडार में वृद्धि होगी, मैं आपको बता चुका हूं। आगे देखिए, कविता में कवि के मूल प्रेरणा तत्व को समझा जाता है, यानी कविता में कवि क्या कहना चाह रहा है, मूल तत्व क्या है, किस बारे में कवि बात कर रहा है, उसके बारे में बात की जाती है, यानी कि मूल तत्व को देखा जाता है कविता के अंदर, ठीक है। यानी कि जो मेन बात है ना वो क्या है, किस बारे में है। आगे देखिए, कविता में व्याख्यात्मक भिन्नता होती है। अब ये क्या होती है, व्याख्यात्मक भिन्नता क्या होती है, यानी कि हर किसी का अपने अपना व्याख्या करने का अलग-अलग तरीका होता है। हर व्यक्ति अपने अपने तरीके से उस चीज़ को एक्सप्लेन कर सकता है, उस कविता को एक्सप्लेन कर सकता है, ठीक है। ये बात की गई है, यानी कि हर व्यक्ति अपने अपने हिसाब से इनकी क्या करेगा, व्याख्या कर सकता है। आगे देखिए, कविता गाने वाले को उच्चारण कैसा होना चाहिए, शुद्ध व स्पष्ट होना चाहिए, उचित गति से गाए वो, लय के साथ गाए और भाव के साथ गाए। क्या, कविता को, यानी कि कविता का सस्वर वाचन करना है और इन सब चीजों के बारे में ध्यान रखना है। अगर उच्चारण शुद्ध व स्पष्ट हो, उचित गति के साथ हो, लय और भाव के साथ हो, ठीक है, समझ गए ना आप। आगे देखिए, उसके बाद आता है आपका निबंध, यानी कि आपका प्रस्ताव। छोटे क्लासों में आपने लिखे भी होंगे निबंध या प्रस्ताव लिखे होंगे आपने। तो देखिए निबंध के बारे में पढ़ते हैं, निबंध क्या होता है। देखिए निबंध में किसी एक विशेष विषय पर, किसी विशेष विषय यानी कि किसी सब्जेक्ट पर या किसी पर्टिकुलर टॉपिक पर आप क्या रखते हैं, अपने अपने दृष्टिकोण दिए जाते हैं। यानी कि हर बच्चा, हर बंदा अपने अपने, हर व्यक्ति अपने अपने अकॉर्डिंग उसकी व्याख्या करता है, ठीक है। और उस विषय के बारे में समर्थन और विरोध में क्या दिए दिए जाते हैं, तर्क दिए जाते हैं। यानी कि जब आप निबंध लिखते हो ना, तो उस सब्जेक्ट के बारे में, उस विषय के बारे में आप अच्छी बातें भी लिखते हो और उसके जो दोष होते हैं ना उनके बारे में भी लिखते हो, ठीक है। यानी कि उसमें क्या सही है और क्या गलत बातें हैं, दोनों के बारे में बात की जाती है। आप समझ गए होंगे, ठीक है। निबंध से भी क्या होता है, शब्द भंडार के अंदर वृद्धि होती है, सही बात है भाई। लेखन कौशल का विकास होता है, बिल्कुल ठीक बात है भाई। निबंध में आप लिखकर ही सुनाते हो ना, आप लिखते ही हो ना, तो लेखन कौशल का विकास होगा, सीधी सी बात है। बच्चों की याददाश्त का आकलन हो जाता है भाई। निबंध जब लिखते हैं तो याद करके लिखा जाता है, और कौन लिख पाएगा निबंध को, जिस बच्चे को याद होगा, तो आपकी याददाश्त है ना, उसका भी आकलन हो जाता है, ठीक बात है। आगे देखिए, विचारों में संतुलन हो, अर्थात प्रमुख बातों पर अधिक महत्व एवं गौण बातों को कम महत्व देना चाहिए। और निबंध कैसा होना चाहिए, आपका स्पष्ट होना चाहिए, ठीक है ना। आगे देखिए, निबंध में क्या हो, प्रभावशील भाषा हो निबंध की, और विषय के अनुकूल हो, ठीक है ना। यानी कि जो विषय है ना, जिस सब्जेक्ट के ऊपर है निबंध, उस सब्जेक्ट के बारे में बातें होनी चाहिए, ऐसा नहीं है कि भाई कुछ भी लिख रखा है उसके अंदर, ठीक है। आगे देखिए, विषय के अनुसार शब्दावली का प्रयोग होना चाहिए उसके अंदर। वाक्य कैसे होने चाहिए, सरल वाक्य होने चाहिए, भावा भावानुकूल यानी कि भाव के अनुकूल हो, जो भाषा है ना वो समझने वाली हो, समझ में आने वाली हो, भाव के अनुकूल हो, ठीक है। आगे देखिए, विचारों की क्रमबद्धता होनी चाहिए, यानी कि कुछ भी ऐसे अलग अलग नहीं होना चाहिए। आराम से जब आप पढ़ते हो ना तो आपको समझ में आ जाए भाई सामने वाला जो निबंध लिखने वाला है वो क्या कहना चाह रहा है, ठीक है ना। तो विचारों में क्या होनी चाहिए, क्रमबद्धता होनी चाहिए। रचना कैसी हो, सरल हो तथा सजीव हो, और पुनरावर्ती का बहिष्कार होना चाहिए, यानी कि एक ही चीज को आप बार बार रिपीट मत करो निबंध के अंदर, ठीक है ना। तो पुनरावर्ती का क्या होना चाहिए, बहिष्कार होना चाहिए, ठीक है। आगे देखिए, उसके बाद आती है आपकी जीवनी या फिर आत्मकथा। देखिए दोनों में डिफरेंस भी होता है। देखिए आप आगे, आत्मकथा में किसी व्यक्ति के पूरे जीवन का वर्णन होता है, और जीवनी में भी क्या होता है, किसी व्यक्ति के पूरे जीवन का ही वर्णन जीवनी के अंदर होता है। और जिसे क्या होता है, जो आत्मकथा होती है उसे व्यक्ति खुद लिखता है, बस ये डिफरेंस है। और जो जीवनी है ना वो किसी दूसरे व्यक्ति के द्वारा लिखी जाती है, बस ये डिफरेंस है दोनों के अंदर। आत्मकथा है ना वो तो व्यक्ति खुद लिखता है, यानी आत्म अपनी कथा, ठीक है, यानी कि आत्मकथा तो यह तो व्यक्ति खुद लिखता है, जबकि जो जीवनी होती है वो किसी दूसरे व्यक्ति के द्वारा लिखी जाती है, ठीक है। आगे देखिए, आत्मकथा व्यक्ति द्वारा स्वयं के जीवन प्रसंगों की व्याख्या होती है, यानी कि खुद के बारे में होती है, जो उसने जीवन व्यतीत किया है ना उन सब के बारे में डिटेल में वर्णन होता है आत्मकथा के अंदर, ठीक है। आगे देखिए, इसमें व्यक्ति द्वारा उनको मानने वालों के लिए संदेश होता है, यानी कि नॉर्मल सी बात है, जो उसके फॉलोवर हैं या जो उसे पसंद करते हैं, आत्मकथा के अंदर आदमी क्या करता है, अपनी उन सब चीज़ों के बारे में बताता है, ठीक है ना। अपने जो सुनने वाले हैं, उसके जो फॉलोअर्स हैं, उनके लिए क्या होता है, संदेश होता है आत्मकथा के अंदर, ठीक है। आगे देखिए, संदेश द्वारा मिली सीख पर ध्यान दिया जाता है। नॉर्मल सी बात है भाई, जो सुनने वाले हैं, जो उसको फॉलो करने वाले हैं, उनको संदेश मिलेगा और उस पर क्या करेंगे, उसको वो सीखेंगे, सीधी सी बात है, ठीक है। तो ये होती है आपकी जीवनी या आत्मकथा। आगे देखिए, उसके बाद आपका आता है यात्रा वृत्तांत, यानी कि ट्रेवल, ठीक है ना। आप क्या कर रहे हो, यात्रा कर रहे हो। तो यात्रा वृत्तांत का मतलब क्या होता है, यात्रा के दौरान होने वाले अनुभवों को लोगों के साथ क्या करना, साझा करना, यह कहलाता है आपका यात्रा वृत्तांत। यानी कि यात्रा के दौरान होने वाले अनुभवों को लोगों के साथ क्या करना, साझा करना, उनके साथ शेयर करना, यह कहलाता है आपका यात्रा वृत्तांत। आगे देखिए, यात्रा वृत्तांत में स्थान और उस स्थान के तथ्यों के साथ साथ व्यक्तिकता, कल्पनाशीलता और रोचकता का विशेष महत्व होता है। यानी कि जब आप यात्रा वृत्तांत बता रहे हो ना, तो आपको इस तरह से बताना है कि सामने बैठने वाले बोर ना हो, ठीक है ना, वो सोचें, आपको रोचक रोचक बातें बतानी है और अपने तरीके से उसको इस तरह से बताइए कि सामने वाला इंटरेस्टेड हो जाए, वो बोर ना हो सुनते टाइम, ठीक है। तो उसको बोलते हैं यात्रा वृत्तांत। आगे देखिए, यात्रा वृत्तांत में लेखक का जो उद्देश्य है ना, वो स्थान विशेष के संपूर्ण वैभव, उसकी प्रकृति, उसके रस्मों रिवाज, वहाँ का रहन सहन कैसा है, वहाँ के आचार विचार यानी कि लोग किस तरह से सोचते हैं, वहाँ पर मनोरंजन के तरीके क्या क्या हैं तथा जीवन के प्रति वहाँ के लोगों का दृष्टिकोण कैसा है, इन सब का चित्रण किया जाता है यात्रा वृत्तांत के अंदर। ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको याद रखना आप, ठीक है। आगे देखिए, उसके बाद आती है आपकी डायरी। अब डायरी क्या होती है, देखिए, व्यक्ति के द्वारा लिखा गया व्यक्तिगत अनुभव, उसकी सोच और उसके भावनाओं का जो लिखित रूप होता है ना, उसको कहते हैं क्या, डायरी। यानी व्यक्ति के द्वारा लिखा गया व्यक्तिगत अनुभवों, सोच और भावनाओं को लिखित रूप में अंकित करके बनाया गया एक संग्रह, क्या कहलाता है आपका, डायरी कहलाता है, ठीक है। डायरी को अन्य नाम से भी जानते हैं, जैसे देखिए दैनंदिनी या दिनचर्या या रोज नामचा या फिर दैनिकी, ये सब भी बोलते हैं किसको, डायरी को, ठीक है। और जो डायरी है ना, वो औपचारिक भी हो सकती है और अनौपचारिक भी हो सकती है। इन दोनों के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ। औपचारिक का मतलब होता है जब कोई किसी नियम के तहत, किसी फॉर्मेट के अकॉर्डिंग लिखी जाती है, तो आपकी औपचारिक भी हो सकती है और अनौपचारिक भी हो सकती है। यानी कि नॉर्मल सी बात है, आप मनोरंजन के लिए, आपने खुद को याद रखने के लिए आप लिखते हैं डायरी, ठीक है। आगे देखिए, इसमें व्यक्ति अपने हर रोज की क्या लिखता है, अनुभव लिखता है, ठीक बात है भाई। डायरी में संक्षिप्तता होती है, यानी कि संक्षिप्त होती है, वहां पर डिटेल नहीं होती, आप मेन मेन पॉइंट को लिखते, लिखते हो वहां पे, ठीक है, यानी कि विस्तार नहीं होता डायरी के अंदर, क्या होती है, संक्षिप्त होती है। आगे देखिए, डायरी एक प्रकार की क्या है, आत्मकथा का ही रूप होता है। आत्मकथा की मैंने क्या बताई थी, जो आदमी खुद लिखता है। तो डायरी भी आदमी कौन लिखता है, डायरी भी आदमी खुद ही लिखता है, ठीक है ना। तो आत्मकथा का एक रूप हो गया ना, छोटा रूप हो गया ना, ठीक है। आत्मकथा में पूरी डिटेल होती है व्यक्ति के बारे में, लेकिन डायरी में क्या होती है, संक्षिप्त चीजें लिखी जाएंगी, सिर्फ और सिर्फ जो मेन बातें हैं ना, मेन टॉपिक है ना, वही लिखे जाते हैं डायरी के अंदर, ठीक है। आगे देखिए, डायरी कैसी होती है, व्यक्तिनिष्ठ होती है, यानी कि लिखने वाले के अनुसार होती है। व्यक्तिनिष्ठ का मतलब होता है, आप इंसान है ना, मान लो इंसान के साथ कोई घटना हो गई, अब वो डायरी उसकी है, यानी कि व्यक्तिनिष्ठ है, तो जैसा चाहेगा ना वैसे उस घटना को वह क्या करेगा, एक्सप्लेन कर सकता है, ठीक है। जैसा उसका मन करेगा ना वहां पे वो अपने आप को अच्छा दिखाना चाहता है, अच्छा दिखा पाएगा। अगर अपने आप को खराब दिखाना चाहता है, खराब दिखा पाएगा। तो इसलिए बोला गया है जो डायरी है ना वो व्यक्तिनिष्ठ होती है, यानी लिखने वाले के अनुसार होती है, उसी के ऊपर डिपेंड होता है वो किसी घटना को किस तरह से दर्शाएगा, ठीक है, समझ सकते हैं आप। आगे देखिए, उसके बाद आता है आपका पत्र लेखन, यानी कि जो पत्र होता है ना वो कैसे लिखा जाता है। देखिए, अपनी बात को अभिव्यक्त करने के लिए क्या किया जाता है, पत्र लेखन किया जाता है। अभिव्यक्त मतलब अपनी बात को एक्सप्रेस करना दूसरों के सामने, ठीक है। तो उसके लिए क्या लिखा जाता है, पत्र लिखा जाता है। आगे देखिए, सामान्यतः जो पत्र होते हैं ना वो भी दो तरह के होते हैं, यानी कि औपचारिक पत्र और अनौपचारिक पत्र, ठीक है। औपचारिक जो पत्र होता है ना उसकी भाषा कैसी होती है, सरल होती है, और जो अनौपचारिक पत्र होता है उसकी भाषा में क्या होता है, भाव होते हैं, भावात्मक होती हैं, और दोनों प्रकार के पत्रों के अपने अपने अलग अलग महत्व होते हैं। देखिए मैं आपको समझाता हूँ। औपचारिक पत्र का मतलब हो गया आप गवर्नमेंट जॉब में हैं और आपको छुट्टी चाहिए, तो नॉर्मल सी बात है, आप अपने जब बड़े अधिकारी को, अपने से जो ऊपर पोस्ट पे अधिकारी है, जब आप उसको पत्र लिख रहे हैं ना, तो वहाँ पे आप औपचारिक पत्र लिखोगे। उसको लिखने का एक तरीका है, उसके कुछ लिखने के नियम हैं, कुछ तरीके हैं, ठीक है। और अनौपचारिक पत्र पर नॉर्मल सी बात है, आप अपने किसी चाहने वाले को या अपने किसी जानकार को लिख रहे हो, तो वो पत्र क्या होगा, अनौपचारिक होगा, उसमें आप अपने भाव लिखेंगे, ठीक है ना। आगे देखिए, औपचारिक पत्र निर्धारित प्रारूप में लिखे जाते हैं। भाई यही मैंने बोला है, अब जो औपचारिक पत्र है ना उनको लिखने के कुछ नियम होते हैं, कुछ प्रारूप होता है, कोई फॉर्मेट होता है, उसी के अनुसार आप अपने औपचारिक पत्र को लिखते हैं, ठीक है। आगे देखिए, उसके बाद आपका आता है प्रतिवेदन। प्रतिवेदन का मतलब होता है रिपोर्ट। आप रिपोर्ट से समझ जाएंगे, प्रतिवेदन में हो सकता है आप कंफ्यूज हो जाएं, लेकिन आप याद रखना क्योंकि आपकी हिंदी की पेडागोजी है, वहां पर आपको प्रतिवेदन ही लिखा मिलेगा, रिपोर्ट नहीं मिलेगा, ठीक है। तो प्रतिवेदन क्या होता है, देखिए रिपोर्ट क्या होती है आप समझ गए होंगे। प्रतिवेदन में किसी घटना या किसी प्रसंग की मुख्य मुख्य बातें लिखी जाती हैं, और ये कैसा होता है, औपचारिक होता है, यानी कि इसको लिखने का एक नियम और एक तरीका होता है, यानी कि लिखने के कुछ नियम व तरीके होते हैं। आगे देखिए कैसा होता है, संक्षिप्त होता है प्रतिवेदन, आगे देखिए, सिर्फ मुख्य बातों को ही लिखा जाता है, यानी कि टू द पॉइंट लिखा जाएगा प्रतिवेदन के अंदर, रिपोर्ट के अंदर। अपनी तरफ से आप उसमें कुछ भी भाव नहीं डाल सकते। देखिए, जैसे आपसे कहा जाए कि यहाँ पर कोई चोरी हो गई है और आपको इसके ऊपर एक रिपोर्ट बनानी है, तो आप वहां पर क्या करोगे? अपनी तरफ से थोड़े ना कुछ डालोगे उसके अंदर। नॉर्मल सी बात है, जैसे जैसे जो स्टोरी हुई है, जैसे जैसे बातें हुई हैं, आप एग्जैक्ट उसको उसी तरह में लिखे, उसी तरह से लिखेंगे ना। तो ये होता है आपकी रिपोर्ट। आगे देखिए, प्रतिवेदन में जो बातें होती है ना, एक क्रम में लिखी जाती हैं और सारी बातें कैसे सिलसिलेवार लिखी होती हैं, यानी कि जैसे घटना हुई है ना उसी तरह से एग्जैक्ट लिखी जाती हैं। यही चीज़ मैंने आपको अभी बोलकर बताई है, ठीक है। आगे देखिए, और जो रिपोर्ट होती है वो किसी दूसरे व्यक्ति के द्वारा लिखी जाती है, यानी कि नॉर्मल सी बात है, आपके साथ कोई घटना हुई है तो आप थोड़ी ना लिखोगे रिपोर्ट को, रिपोर्ट तो कोई और लिखेगा ना। तो इसलिए बोला गया है अब जो रिपोर्ट होती है ना वो किसी दूसरे व्यक्ति के द्वारा लिखी जाती है, ठीक है। आगे देखिए, उसके बाद आपका आता है सूचना, यानी कि नोटिस। आप नोटिस से समझ गए होंगे। देखिए आप, इसके माध्यम से किसी व्यक्ति या किसी संगठन की ओर से किसी जानकारी, चेतावनी आदि की जो सार्वजनिक रूप से घोषणा की जाती है ना, वो कहलाता है आपका नोटिस, ठीक है। और ये कैसा होता है? यह औपचारिक होता है, संक्षिप्त होता है, यानी कि टू द पॉइंट होगा और किसी विषय पर होता है। ये तो नॉर्मल सी बात है, उसका कोई ना कोई विषय होगा, कोई ना कोई सब्जेक्ट होगा, तभी तो नोटिस निकाला गया है, ठीक है। आगे देखिए, सिर्फ मुख्य बातें ही लिखी जाती हैं नोटिस के अंदर, सूचना के अंदर, ठीक है। तो ये आपका टॉपिक था भाषा के विभिन्न विधाओं के बारे में। इससे बाहर आपको कुछ भी नहीं मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ इतना ही करना है। और हमारी जो हिंदी की पेडागोजी है वो कंप्लीट हो चुकी है। पी वाई क्यू क्वेश्चंस मैं आपको हैंड टू हैंड करवा रहा हूँ, आप उनको देखते रहिए। इससे बाहर आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। आपको सिर्फ और सिर्फ इतना करना है, इन दस वीडियो को तीन से चार बार अच्छे से देखना है, ठीक है। और अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना, ठीक है ना। तो चलिए आज के सेशन को यहीं पे समाप्त करते हैं। Thank you.